Hi guys, welcome to this session. और आपको पता है इस सेशन में हम क्या करते हैं, बहुत सारे पेजेस के हेडलाइंस पढ़ेंगे। सो मैं वो चीज़ रिपीट करने वाला नहीं हूँ। इससे पहले कि ये सेशन शुरू करूँ, मैं अपने उन सारे स्टूडेंट्स से कहना चाहता हूँ जो मेरे क्लास के हैं और वैसे भी लोग जो वीडियो देख रहे हैं but they are not from my coaching institute. अगर आपको कुछ अच्छा लगता है, कुछ फीडबैक देना है, सब कुछ पूछना है, you can go ahead and you can post a comment in the comment box. आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिए क्योंकि आपके कमेंट्स पढ़ के अच्छा लगता है, लगता है कि मेरे स्टूडेंट्स ने देखा है और वीडियो बनाने से कोई फ़ायदा हो रहा है। Alright, so let us go ahead and let us start this session. Look at this man, he is a former president, ex, uh, president बोल रहा हूँ मैं, ex chief minister of Karnataka. इनका नाम है सिद्धारमैया। क्या नाम है इनका? सिद्धारमैया। और ये कांग्रेस से हैं। किस पार्टी से हैं? कांग्रेस से हैं। इनके बारे में क्या न्यूज़ है? Ex Karnataka CM Siddaramaiah recovers. Recover का मतलब किसी बीमारी से ठीक हो जाना। किस चीज़ से रिकवर हो गए? कोविड से। और फ्रॉम का मतलब हम जानते ही हैं से। और इनको डिस्चार्ज कर दिया गया। Very good. अभी देखो यहाँ पे क्या लिखा है, वार्निंग। क्या लिखा? वार्निंग। और एज का यूज देखना, warning as Mount Sinabung erupts again. ठीक है ना। ये जो है माउंट साइनाबंग, ये एक वोल्केनो है। कहाँ? इंडोनेशिया में। वोल्केनो का मतलब आप जानते हैं ना, ज्वालामुखी है। और ज्वालामुखी के फूटने को हम लोग एरप्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? Erupt, E R U P T, erupt. तो माउंट साइनाबंग ये जो जग, वोल्केनो है, ये फिर से फूट पड़ा है और इसलिए क्या दिया गया है? वार्निंग दिया गया है। ऑलराइट, सो इस न्यूज़ को अभी हम लोग दूसरे पेज पे भी देखेंगे। Alright, this news, warning as Mount Sinabung erupts again. अब ये देखो, एरप्ट का मतलब ज्वालामुखी का फूट पड़ना। किसी दिन पिताजी अगर गुस्से से बहुत फूट पड़े तो उसको भी लिखेंगे my father erupted on me. Alright, now let us look कि यूनाइटेड स्टेट्स से क्या न्यूज़ आया है। यूएस अलाउज, मतलब यूएस ने अलाउ किया है क्या चीज? सम एग्जेम्पशंस। ये वर्ड देखो, E X E M P T, exempt, इसी में क्या लगा दिए? आई ओ एन। जिन लोगों में, जिन लोगों में ने, ने भी इनकम टैक्स पढ़ा है टेंथ में, उनको पता है कि एग्जेम्पशन का मतलब क्या होता है। एग्जेम्पशन का मतलब होता है छूट, एग्जेम्पशन का मतलब रिलैक्सेशन। समझ रहे हैं बात को?
और ये जो वर्ड है इतना एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट का मतलब छूट देना और एग्जेम्पशन का मतलब छूट। आप अभी इसको कॉपी में लिख लीजिए, please write it down in the copy. मैं आपके लिए वर्ड्स का एक वीडियो बनाऊंगा। मैंने आपको कल भी बताया था कि मेरे लैपटॉप में और माइक में कुछ तो कोऑर्डिनेशन का डिफरेंस है, कुछ तो ग्लिच चल रहा है जो एक दो दिन में सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद हर दिन आपके लिए बहुत सारी वीडियोज़ आएंगी। अभी लैपटॉप में मैं इसीलिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ बिकॉज़ कि उसमें आवाज़ जो है वो ऑडियो जो है वो काफ़ी पुअर क्वालिटी का है। तो आप तब तक तो कुछ मेहनत कर लीजिए। एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन का मतलब छूट और एग्जेम्प्ट का मतलब छूट देना, टैक्स एग्जेम्पशन मिलता है। तो यूएस ने अलाउ किया है कुछ एग्जेम्पशंस किस चीज़ में, एच वन बी में और कोई और तरह का वीज़ा है उस चीज़ में, उसमें हम लोग को ज़्यादा नहीं देखना है। यहाँ लिखा है हेवी रेन्स लैश दिल्ली। अब लैश का मतलब मैं नहीं बताऊंगा, जब भी रेन्स से कोई शहर प्रहारित, प्रभावित हो जाता है, वहाँ पे बहुत बारिश होती है तो लैश लिख देते हैं। अभी आप ये फ़ोटो देख लो भाई, ये ट्रैफिक का जाम आपको दिख रहा है दिल्ली का, गाड़ियों की कैसी लाइन लग गई है। ऑलराइट, अभी देखो इसी को क्या लिखा है, traffic snarls, traffic snarls seen at Nizamuddin bridge. ठीक है ना, ये जो ट्रैफिक का जाम लग गया, ये जो गाड़ियों की ऐसी लाइन लग गई, इसको क्या लिखा गया, देखो कितने दूर तक है गाड़ियों का लाइन। इस चीज को क्या लिखा गया है, इसको बोला गया है ट्रैफिक स्नार्ल, स्नार्ल। ओके, तो इस तरीके से जब गाड़ियों की लाइन लग जाए, ट्रैफिक का जाम हो जाए, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रैफिक का स्नार्ल। अगर आप पेपर पढ़ते रहेंगे तो हर महीने कहीं ना कहीं जाम लगा रहेगा, कहीं ना कहीं ये वर्ड आता रहेगा। मैंने अपने क्लास के स्टूडेंट्स को बताया भी है। अब ट्रैफिक स्नार्ल्स कहाँ दे-, देखा जा रहा है, ट्रैफिक की वजह से जाम कहाँ दिखा जा रहा है, निजामुद्दीन ब्रिज पर। देखो निजामुद्दीन ब्रिज पर, लेकिन यहाँ पे एट लगा है। और किस चीज़ के बाद, following heavy rains in New Delhi on Thursday. Following मतलब किसी चीज़ के बाद, जैसे पहले क्या हुआ, पहला एक्शन क्या हुआ, हेवी रेन हुआ। क्या, हेवी रेन हुआ, उसको फॉलो करते हुए उसके पीछे दूसरा एक्शन हुआ, समझ गए, उसकी वजह से ट्रैफिक जाम लग गया, तो वो उसको फॉलो किया। Now smiles and handshakes, handshake का मतलब हाथ मिलाना। स्माइल्स एंड हैंडशेक्स एट कहाँ, पायलट और गहलोत के मीटिंग में। अब आपको मैं ये नहीं बताऊंगा कि पायलट कौन है और गहलोत कौन है, कि पिछले कई दिनों से हम लोग ये देख रहे हैं।
अभी ये एक न्यूज़ है इंपॉर्टेंट, देखो पुलवामा अटैक से रिलेटेड है, पुलवामा से। NIA is Pulwama chargesheet. NIA क्या है भाई? National investigating agency. National investigating agency terror से रिलेटेड बहुत सारी इन्वेस्टिगेशंस ये करती है। तो पुलवामा ने जो अपना चार्जशीट दायर किया है, चार्जशीट का हिंदी मतलब होता है आरोप, आरोप पत्र, ओके। और पुलिस एफआईआर के बाद इन्वेस्टिगेट करती है और एक चार्जशीट दायर करती है। तो एनआईए ने पुलवामा में इन्वेस्टिगेट किया और एक चार्जशीट दायर किया, जिसमें उसने ब्लेम किस पर डाला? ब्लेम ऑन इस्लामाबाद, इस्लामाबाद पर ब्लेम डाला। इस्लामाबाद पर ब्लेम क्या किया? पिन कर दिया, समझ गया ना? पिन कर दिया मतलब उस पर ठोक दिया blame. Alright, now <clears throat> look at this man, his name is Shah Faesal. His name is Shah Faesal. 2010 में ही वाज यूपीएससी टॉपर। यूपीएससी का एग्जाम आपको पता है, आईएएस देते हैं, आईएएस बनते हैं इससे। ये रैंक 1 लाया था ये आदमी। ये कश्मीर का एक स्टूडेंट थे, कश्मीर के स्टूडेंट थे, अभी तो वहाँ पे आईएएस हैं। अभी देखो क्या लिखता है। अभी कुछ दिन पहले इन्होंने क्या किया था, आईएएस की नौकरी छोड़ दी थी और इन्होंने बोला था कि मैं कश्मीर ज्वाइन करूंगा, कश्मीर को बेटर बनाऊंगा, ठीक है ना। लेकिन अब इनको लगता है कि पॉलिटिक्स में कुछ हो नहीं रहा है, तो अभी क्या है, ये फिर से आईएएस बनने की सोच रहे हैं, फिर से आईएएस ज्वाइन करने की सोच रहे हैं। Faisal spoke to NSA. NSA कौन भाई? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। सुरक्षा के मामले में जो हमारे प्रधानमंत्री को, प्राइम मिनिस्टर मोदी को जो सजेस्ट करेगा, he is national security adviser, जो सिक्योरिटी के मामले में एडवाइस देगा। तो अभी कौन है? अजीत डोभाल साहब हैं, ओके। तो फैजल ने एनएसए से बात कर लिया था, किसके पहले? बिफोर ही क्विट पॉलिटिक्स। अभी राजनीति छोड़ने से पहले, अभी ये बोल रहे हैं राजनीति छोड़ के मैं फिर आऊँगा, आईएएस बनूंगा। तो फैसल ने एनएसए से बात किया, किस चीज़ से? पॉलिटिक्स छोड़ने से पहले। मे रिटर्न टू आईएएस, अभी आईएएस पे आ सकते हैं। सो इनका आना जाना लगा हुआ है। अभी आपको मैं एक और वर्ड रिवाइज करता हूँ जो हम लोग कई बार कर चुके हैं, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि आप भूल चुके होंगे। COVID-19 vaccines will be centrally procured. Look at this word, P R O C U R E. Procure का मतलब मैंने बताया था आपको, बिल्कुल जैसे हम लोग खरीदते हैं कोई सामान उसी तरीके से खरीदना, लेकिन जिसमें बहुत तामझाम और बड़े अमाउंट में खरीदना हो और उसके साथ बहुत सारी कार्रवाइयाँ जुड़ी हों, तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं? प्रोक्योर बोलते हैं। आपको मैंने बताया था कि आप गेहूं खरीदने जाते हैं, एक के जी गेहूं खरीदे या पाँच के जी गेहूं खरीदे, कोई दिक्कत नहीं, एक दुकान में गए गेहूं खरीद लिए, ठीक है ना। लेकिन अगर बिहार सरकार को सारे किसानों से, बिहार के सारे किसानों से गेहूं खरीदना है, तो आप सोचो कि कितना तामझाम लगेगा, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर थाने में आदमी लगाना पड़ेगा, सरकार के अफसर रहेंगे, सरकार के कर्मचारी रहेंगे।
तो ऐसी चीज़ें जब होंगी, ऐसी चीज़ें जब खरीदी जाएंगी बड़े स्तर पे और इसमें जिसमें बहुत सारा मेहनत लगे, तो वहाँ पे हम लोग उसको क्या कहेंगे? प्रोक्योर कहेंगे। जैसे आप देखो, मैं एग्जांपल बता देता हूँ। बिहार गवर्नमेंट किसानों से व्हीट को क्या करेगी? प्रोक्योर करेगी। इंडिया कनाडा से यूरेनियम प्रोक्योर करता है। यूरेनियम भाई, यूरेनियम को क्या करता है? प्रोक्योर करता है। उसको हम ये नहीं कह सकते कि परचेज करता है। परचेज जो कहेगा, परचेज अगर करता है कह दिए तो वो छोटा बच्चा कहेगा कि इंडिया कनाडा से यूरेनियम परचेज करता है। आप अब ग्रेजुएट हो गए, आप अब इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, आप क्या बोलेंगे? प्रोक्योर करता है। ओके, तो देखो जरा इधर, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स जो है वो केंद्रीय रूप से प्रोक्योर की जाएंगी, मतलब राज्य सरकारें नहीं प्रोक्योर करेंगी। अगर उनको कहीं से खरीदना भी है, कहीं से लाना भी है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोक्योर करेगी और सेंट्रल गवर्नमेंट ही उसका ट्रैक रखेगी, कैसे कैसे वैक्सीन कहाँ कहाँ जा रहा है, ये सब ट्रैक रखेगी। समझ रहे हो बात? और फ्रेंड्स, थोड़ा सा देर मतलब टाइम का कंस्ट्रेंट है। आज तो मैंने पेपर में बहुत सारी चीज़ों को वो करके रखा है, लेकिन टाइम की वजह से मैं ज़्यादा बता नहीं पाता हूँ बीस मिनट में। तो अगर आपको लगता है कि इसको पाँच मिनट और बढ़ा दिया जाए तो आप बताओ कि मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा दूँ या नहीं। खैर ये देखिए, PM Modi unveils reforms to boost tax compliance. <clears throat> मैंने आपको बताया था कि ये जो वर्ड है veil, V E I L, veil का मतलब होता है घूंघट या बुर्का या पर्दा, इस तरीके की चीज़। कोई भी चीज़ अगर व्हील में है तो ढका हुआ है। और अनवील का मतलब उजागर करना, ठीक है ना, अनवील का मतलब उजागर करना। अब देखो, एक वर्ड तो ये हो गया अनवील, और दूसरा वर्ड है इनॉग्रेट। क्या है? इनॉग्रेट। इनॉग्रेट का मतलब आप जानते हो उद्घाटन करना। कभी-कभी अनवील का भी मतलब आपको लग सकता है उद्घाटन करना। अब देखो, अनवील हम लोग किस चीज़ को करते हैं? कोई प्लान टाइप की चीज़ को करते हैं। कोई प्लान है या फिर कोई नियम आया है, इस तरीके की चीज़ को हम अनवील करते हैं। कोई चीज़ बना है, कोई चीज़ इंफ्रास्ट्रक्चर बना है, उसको हम लोग क्या करते हैं? इनॉग्रेट करते हैं। तो पीएम मोदी ने क्या किया है? अनवील किया है, उजागर किया है रिफॉर्म्स, सुधार। किस चीज़ को बूस्ट करने के लिए? किसी चीज़ को बूस्ट करने के लिए, टैक्स कंप्लायंस को बुक करने के लिए। ऑलराइट, मैं अपने स्टूडेंट्स को एक वर्ड आज दिखा रहा हूँ, कंप्लाई। क्या वर्ड दिखाया मैंने आपको? थोड़ा सा मैं और बड़ा कर देता हूँ, यहाँ पे अच्छे से लिख देता हूँ, comply, C O M P L Y, comply. लिख लीजिए आप इसको अपने कॉपी में। जब आप किसी भी चीज़ के साथ कंप्लाई करते हैं तो आप उसको फॉलो करते हैं, उसका पालन करते हैं, ठीक है ना। किसी चीज़ को जब आप कंप्लाई करते हैं तो आप उसका पालन करते हैं। जैसे नियमों को आप कंप्लाई करते हैं तो नियमों का पालन करते हैं। अब जरा देखो, लिखा है टैक्स कंप्लायंस। कुछ लोग तो ऐसे हैं जैसे मान लो कि ये है चंगू, चंगू ऐसा है जितने पैसे कमाता है उस हिसाब से आराम से टैक्स दे देता है, ठीक है ना। लेकिन मंगू पैसे कमाता है, गलत धंधा करता है और उससे टैक्स बचा लेता है। तो ये क्या कर रहा है, जो टैक्स आराम से भर दे रहा है, नियम से भर दे रहा है, वो टैक्स के साथ क्या कर रहा है, कंप्लाई कर रहा है। ऑलराइट, तो पीएम मोदी ने रिफॉर्म्स को उजागर किया है, मतलब रिफॉर्म्स को सामने लाया है किस चीज़ के लिए, टैक्स का कंप्लायंस को बूस्ट करने के लिए। चंगू की तरह, चंगू की तरह इंडिया में ज़्यादा लोग हों जो टैक्स के साथ कंप्लाई करें, ठीक है ना। अब देखो, मैंने एक दिन अभी देख लो, मैं आपको एक और वर्ड बताता हूँ पहले, इससे पहले कि मैं आपको पढ़ाऊँ। मैंने आपको एक वर्ड बताया था कंसिस्ट, और बताया था कंसिस्ट ऑफ का मतलब क्या होता है। जब कोई चीज़ किसी चीज़ से मिल मिल के बना रहता है तो वो जो जितनी चीज़ों से मिलकर बना है सब चीज़ से वो कंस्टिट्यूट करता है। यहाँ पे देखो ज़रा, दिस प्लेटफॉर्म, हम लोग ये वाला भूल जाते हैं अभी। This platform consist of major reforms, ये जो प्लेटफॉर्म है ये मेजर रिफॉर्म्स से मिलकर बना है। कंसिस्ट ऑफ मेजर रिफॉर्म्स मतलब मेजर रिफॉर्म्स से मिलकर बना है। और मेजर रिफॉर्म्स का कौन कौन है, such as faceless assessment, faceless appeal and tax payers. ठीक है, इसको छोड़ दीजिए अभी आप। तो आपने प्रोक्योर देखा, अभी देखो debut show by democratic duo. कल हम लोग कमला हैरिस के बारे में काफ़ी कुछ न्यूज़ में देख रहे थे, तो यही है कमला हैरिस और ये है जो बिडेन। आपको इनका चेहरा तो नहीं दिख रहा होगा क्योंकि मास्क है ऑब्वियसली। ये देखो ये word debut, D E B U T, debut पढ़ते हैं इसको, डेब्यूट नहीं पढ़ते हैं। और आपने डेब्यू तो सुना ही होगा, वीरेंद्र सहवाग, सहवाग का डेब्यू, विराट कोहली का डेब्यू। जब ये पहला मैच खेलते हैं, जब आप अपने फील्ड में कोई पहला काम करने जाते हैं तो वो आपका डेब्यू कहलाता है। तो ये जो डेमोक्रेटिक डुओ है, प्रेसिडेंट के नॉमिनी है और वाइस प्रेसिडेंट की नॉमिनी है, इनका क्या था, डेब्यू शो था। मतलब पहली बार इन्होंने ऐसा कोई शो किया। कौन सा शो किया भाई? इन्होंने पहला बार साथ में प्रेस कॉन्फ्रेंस को कंडक्ट किया। जरा सा इधर देखो, मेजर एंटीबॉडी टेस्ट, मतलब बहुत बड़ा मुख्य एंटीबॉडी टेस्ट स्टडी, वो क्या दिखाता है कि six percent of England hit, six percent of England hit मतलब हर 100 में से 6 आदमी इंग्लैंड में प्रभावित हो चुका है। ऑलराइट, अब जरा आप ये देखिए, India's retail inflation rises to 6.93% in July. सबसे पहले तो रिटेल, रिटेल का मतलब खुदरा, ठीक है ना। आप देखते हैं ना लिखा रहता है क्या, M R P, maximum retail price, मतलब सबसे ज़्यादा खुदरा मूल्य किसी चीज़ का क्या हो सकता है। मैगी का 10 रुपये, ओके, तो रिटेल का मतलब खुदरा। अब इन्फ्लेशन, जब भी अर्थव्यवस्था में इन्फ्लेशन की बात हम करेंगे, इसका मतलब महंगाई, इसका मतलब क्या? महंगाई, इन्फ्लेशन, ठीक है। अब देखो, अब मैं थोड़ा इसको इंग्लिश के टर्म्स में बता देता हूँ। वैसे मैं आपको कई बार बता चुका हूँ और इस सेशन में अब लास्ट बार बता रहा हूँ। इन्फ्लेट का मतलब किसी चीज़ का फैल जाना, इन्फ्लेट का मतलब किसी चीज़ का फैल जाना। इसी तरह जब दाम किसी चीज़ का फैल जाता है, मतलब दाम बढ़ जाता है, तो उसको हम लोग इन्फ्लेशन कहते हैं। और वो राइज हुआ कितना? 6.93%, ठीक है। अब मैं आपको और एक चीज़ दिखा देता हूँ। आरोग्य सेतु, अभी तो इस ऐप के बारे में काफ़ी कम बात हो रही है, लेकिन जब कोविड वायरस नया-नया आया था, ठीक है ना, तो Aarogya Setu app, Aarogya Setu app, Aarogya Setu app बहुत लोग बात कर रहे थे। आरोग्य सेतु वल्नरेबल, वल्नरेबल का मतलब मैंने आपको बताया ना, जितने भी मेरे स्टूडेंट्स को वल्नरेबल का मतलब क्लियर हो गया है वो please go ahead and write down in the comment box vulnerable और यस लिखो। अब मैंने आपको बताया था कि कोई भी चीज़, कोई भी गलत चीज़ या कोई भी बुरी तरीके से प्रभावित करनी, कोई भी बुरी चीज़ आपको जल्दी प्रभावित कर दे, आप पे जल्दी लग जाए, आप पे ज़्यादा असर कर दे, तो आप वल्नरेबल कहलाते हैं। आरोग्य सेतु के साथ कौन सी बुरी चीज़ थी? बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि इसमें जो डेटा आपका सेव होता है वो कोई भी चुरा सकता है, डेटा थेफ्ट। तो इस मामले में ये क्या हो गया? आरोग्य सेतु वल्नरेबल हो गया, इसमें एक कमी हो गई, ठीक है ना। ये जो खराबी है डेटा थेफ्ट का, इसने इसको कैसा बना दिया? वल्नरेबल बना दिया। इसी तरह देखो बच्चे, किड्स, ये वल्नरेबल होते हैं किस चीज़ के लिए? डिजीजेस के लिए, बीमारी इनको जल्दी लग जाती है। <clears throat> I hope कि आपको वल्नरेबल समझ में आ रहा है। वल्नरेबल मतलब कोई चीज़, खराब चीज़ किसी को जल्दी लग जाती है। अब मैं चलता हूँ और उसके ऊपर देख लो क्या लिखा है। वल्नरेबल क्यों है? सिक्योरिटी रो मतलब सुरक्षा का विवाद है, इसीलिए वल्नरेबल है, सुरक्षा के मामले से वल्नरेबल है। देखो फर्स्ट, फर्स्ट पेज सारा चीज़ एक्सप्लेन करके पढ़ाते पढ़ाते इट इज ऑलमोस्ट 18 मिनट्स, ठीक है ना। Anyway let's move to the next page. अब मैं क्या करूंगा 18 मिनट्स के बाद कि आपको सिर्फ दिखाऊंगा बहुत सारे पेजेस में कि कौन-कौन से वर्ड्स हैं जो हम लोगों ने किया है और आज पेपर में आया है। स्केल अप करना मतलब बढ़ा देना, मैं आपको बताऊंगा नहीं, इसका मतलब नहीं बताऊंगा। <clears throat> देखो अभी कुछ ही दिन पहले हमने ये वर्ड किया है, स्टैच्यूट। स्टैचू नहीं है, स्टैचू मतलब मूर्ति, वो नहीं है ये वर्ड। ये वर्ड है स्टैच्यूट। स्टैच्यूट का मतलब कोई बिल जो पास हुआ है, कोई कानून, ठीक है। और इधर देखो फिर से आ गया रो, मतलब फिर से आ गया विवाद। अभी देखो मैं आपको एक और न्यूज़ दिखाता हूँ।
क्या है? टू ड्राउन, ड्राउन का मतलब डूबना, और स्वॉलन रिवर फिर से आ गया, फूली हुई नदी, बढ़ी हुई नदी, ठीक है। Now let me move to page number 4। यहाँ पे मैं आपको अभी सिर्फ ये दिखा रहा हूँ कि कौन-कौन से वर्ड्स हम लोगों ने किया है और न्यूज़पेपर में आज आया है। मैं अब, अब, अब आपको उसका मतलब नहीं बताने वाला हूँ। अभी आप देखो, हाई कोर्ट रिजेक्ट्स, रिजेक्ट्स हमारा किया हुआ है, प्ली का मतलब याचिका ये किया हुआ है, एसेंशियल का मतलब ज़रूरी ये किया हुआ है, ठीक है ना। इधर देखो आप, physical hearings, physical hearings in top court likely next week, मैंने आपको बताया है जो चीज़ लाइकली है उसकी संभावना है। अभी आप नीचे चलो, देखो इधर ये वर्ड देखो आप, लॉजिस्टिक्स। लॉजिस्टिक्स का मतलब क्या? ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड चीज़, चीज़ों का एक जगह से दूसरे जगह जाना ले आना, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड जितना भी चीज़ वो लॉजिस्टिक्स, ठीक है। और कुछ मैं आपको इसमें दिखा सकता हूँ, हाँ नीचे में एक फ़ोटो है वो दिखाना चाहता हूँ आपको। आप ये फ़ोटो देख लो, पुलवामा अटैक का फ़ोटो है और क्या लिखा है इस फ़ोटो के नीचे आप पढ़ सकते हो वीडियो को पॉज करके, लेकिन आपको मैं दिखा देता हूँ। Security personnel carry out, carry out मतलब कर रहे हैं क्या, rescue and relief work at the site of, उस स्थल पे सुसाइड बॉम्ब अटैक। ओके, अब इसमें कुछ भी नहीं है दिखाने लायक। अभी नेक्स्ट एंड पेज पे देखो, एल एंड टी, ये जो कंपनी, ये जो कंपनी है इसका नाम है लार्सन एंड टोब्रो, बहुत ही बड़ी कंपनी है मैकेनिकल के दुनिया में और सिविल की दुनिया में। <clears throat> Now let me move to page number 6 and let me show you something more. SSB, Nepal's border guards meet in peace bid. देखो SSB सशस्त्र सीमा बल, हमा-, हमारा बल और नेपाल के बॉर्डर गार्ड्स ये मिले हैं किस चीज़ के प्रयास में? सुरक्षा, शांति के प्रयास में। पीस बिड, बिड का मतलब भी मैं आपको बता चुका हूँ, मैं क्या बता चुका हूँ आप खुद ही जान चुके हैं। यहाँ पे देखिए रेन लैशेज बिहार आ गया फिर से, मैं नहीं बताऊंगा कि इसका मतलब क्या है। Now let us move to page number 2। Page number 2 में ये देखो, ये भाई साहब प्रेस को संबोधित कर रहे हैं, तो किसी भी चीज़ को संबोधित करने के लिए क्या लिखाया है, एड्रेस। और ये भी मैंने आपको बताया था कि एक ही एड्रेस का मतलब पता भी होता है और संबोधित करना भी होता है। Now Uttara Uttarakhand government nod, nod का मतलब स्वीकृति। ये देखो असॉल्ट, असॉल्ट का मतलब हमला। मैं आपको सिर्फ वर्ड्स दिखाता जा रहा हूँ। देखो रेन फ्यूरी मतलब रेन का गुस्सा। आईटीबीपी जवान अमंग 3 किल्ड, मतलब 3 लोग मारे गए, उसमें से एक आईटीबीपी जवान था, तो अमंग रिवाइज हो गया हमारा। ओके, अब देखो आप ज़रा, ये मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ, मसूरी का है शायद, देहरादून से मसूरी जाते समय जो सड़क है इस पे आपको एक पेड़ गिरा हुआ दिख रहा है। अब देखो क्या लिखा है, a tree uprooted due to heavy rains. Uprooted मतलब जड़ से उखड़ गया।
And disrupting traffic movement on Thursday. Traffic movement को क्या कर रहा है? डिसरप्ट कर रहा है, व्यवधान उत्पन्न कर रहा है। ओके ओके, अभी आप ये देखो, gold smuggling, court rejects Swapna's bail plea, फिर से वही केस आ गया। अब देखो जरा आप, ओके ओके, और तो कुछ नहीं है इसमें। सो, इतना मैं बताना चाह रहा था आपको। आई होप कि आप वीडियोस देख रहे हैं और please take your own newspaper also, और थोड़ा-थोड़ा उसको उलटते पलटते रहना है, ठीक है ना। All right guys, take care, bye bye.